दोस्तों, शैम्पू लगाने के बाद हम लोग तुरंत ही अपने बालों को धो लेते हैं। आज मैं आपको एक ऐसी रेमेडी बताऊंगी, जब भी आप लोग शैम्पू करते हैं, यदि इस रेमेडी का इस्तेमाल करेंगे तो बालों की सफाई भी हो जाएगी, साथ ही साथ आपके बालों को पोषक तत्व भी मिलेंगे। तो शैम्पू में आपको क्या चीज़ें मिक्स करना है जिससे आपके बालों का झड़ना रुके, किसी भी केमिकल का आपके बालों पर बुरा प्रभाव नहीं पड़ने पाए। तो चलिए इस आसान सी रेमेडी के लिए दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पर लेना है कॉफ़ी। एक चम्मच आपको कॉफ़ी लेना है। जब भी आप लोग हेयर वॉश करते हैं, आप जब भी शैम्पू करते हैं दोस्तों, तो आपको इस रेमेडी को शैम्पू के साथ मिक्स करना है। कॉफ़ी क्या करती है दोस्तों, सबसे पहली बात तो कॉफ़ी हमारे हेयर लॉस को रोकती है, बालों के झड़ने को रोकती है। हमें कॉफ़ी का प्रयोग बालों पर ज़रूर करना चाहिए। केवल एक चम्मच यहाँ पर मैंने कॉफ़ी ली, आप देख सकते हैं दो रुपये वाला जो पाउच होता है उसी का इस्तेमाल किया है। कॉफ़ी हमारे बालों को नेचुरल हेयर कलर भी देती है और साथ ही साथ बालों को टूटने से बचाती है। बालों को कलर देने के साथ बालों को मजबूत करती है, एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होती है। दूसरी चीज़ मैं यहाँ पर ले रही हूँ आंवले का पाउडर। आंवले का एप्लीकेशन, आंवले का कंजप्शन दोनों ही बहुत फ़ायदेमंद है। रो-, दोस्तों रोज़ एक आंवला खाना स्टार्ट करें, आपका हेयर फॉल रुक जाएगा। उसी तरह से आंवले का प्रयोग यदि हम लोग अपने बालों के लिए करते हैं तो हमारे बाल काले, घने, मजबूत होते हैं, दो मुँहे बालों की समस्या से छुटकारा मिलता है। तो यहाँ पर हम इस्तेमाल करने वाले हैं आंवले के पाउडर का। एक चम्मच आपको आंवले का पाउडर लेना है। एक ऐसी चमत्कारिक जड़ी बूटी है आंवला दोस्तों, जो कि बालों से जुड़ी हुई सारी प्रॉब्लम को सॉल्व करता है। आंवले का पाउडर जो होता है दोस्तों, इसका इस्तेमाल पुराने समय से ही बालों को लंबा करने के लिए, बालों को काला करने के लिए, बालों को घना करने के लिए किया आता जा रहा है। विटामिन सी से भरपूर होता है, हेयर फॉल को रोकता है और साथ ही साथ हमारे स्कैल्प को क्लीन करता है, हमारे स्कैल्प से गंदगी को हटाता है और स्कैल्प को हेल्दी रखता है, हमारे स्कैल्प के पीएच लेवल को मेंटेन करता है। तो एक चम्मच कॉफ़ी का पाउडर, एक चम्मच मैंने यहाँ पर आंवले का पाउडर लिया है। दोनों को अच्छी तरह से आपको मिक्स करना है। साथ ही साथ आंवला पाउडर का हम लोग बालों पर इस्तेमाल करते हैं तो कई बार हमें सिर में बहुत ज़्यादा खुजली होती है, उसकी समस्या भी दूर होगी, डैंड्रफ की समस्या को भी दूर करता है आंवले का पाउडर। बाल आपके चमकदार होंगे, बाल आपके सॉफ्ट होंगे और साथ ही साथ बालों की जड़ों पर मजबूती आएगी, क्योंकि आंवला जो होता है वह पोषक तत्वों से भरपूर होता है और बाल आपके खूबसूरत होंगे। साथ ही साथ दोस्तों अब आप यहाँ पर अपने पसंद का कोई भी शैम्पू ले सकते हैं, किसी भी कंपनी का शैम्पू जो भी आप लोग इस्तेमाल करते हैं, अब आप वो शैम्पू लें। ज़्यादातर हम लोग, हम लोग शैम्पू कैसे करते हैं दोस्तों, नहाने जाते हैं, बाल गीले करें और शैम्पू लगा लेते हैं बालों पर, परंतु शैम्पू के केमिकल के हानिकारक प्रभाव से भी बच सकेंगे। और बार-बार जो हमें कई बार हमें टाइम नहीं होता हेयर वॉश करने का कि हम लोग हेयर मास्क लगा रहे हैं फिर हम सिर धोने जा रहे हैं, नहीं टाइम है, सबका जीवन बहुत ही व्यस्त है, तो कम से कम समय में आप इस रेमेडी को ज़रूर करें जो मैं आपको बता रही हूँ। शैम्पू तो करते ही हैं आप लोग सप्ताह में दो बार, आपको इस तरह से शैम्पू करना है। एक चम्मच शैम्पू लें। बाल आपके बहुत ज़्यादा लंबे हैं तो आप यहाँ पर दो चम्मच शैम्पू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बाल छोटे हैं, बहुत बड़े नहीं हैं, एक चम्मच शैम्पू काफ़ी होता है। खूब ज़्यादा शैम्पू का भी इस्तेमाल ना करें दोस्तों, जितना हो सके केमिकल की चीज़ों से बचकर रहें। तो आंवला का पाउडर, एक चम्मच कॉफ़ी का पाउडर, एक चम्मच शैम्पू। यहाँ पर मैंने थोड़ा शैम्पू और इसलिए ले रही हूँ क्योंकि मेरी बेटी इसे लगाएगी, बेटी के बाल बहुत ज़्यादा लंबे हैं, इसलिए मैंने दो चम्मच शैम्पू का इस्तेमाल किया है। अब इसमें हम डालेंगे दोस्तों वन फोर्थ कप पानी, ताकि अच्छी तरह से ये हमारा लिक्विड हमारा ये तैयार हो जाए। अब आपको इसे कैसे लगाना है, अपने बालों की जड़ों पर लगाना है। बालों की जड़ों पर लगाकर कम से कम तीन से चार मिनट आप इसे ऐसे ही रहने दें, आप पाँच मिनट भी रख सकते हैं। नहाने से पाँच मिनट पहले आपको इसे अपने बालों पर लगाना है। बालों में शैम्पू भी हो गया, आपके बालों से गंदगी भी निकल गई, पसीना भी निकल गया, डर्ट भी निकल गई। साथ ही साथ आंवला अपना फ़ायदा देगा आपको, आपके बालों के जड़ों को मजबूत बनाएगा, किसी तरह के कोई केमिकल का आपके बालों पर बुरा प्रभाव नहीं पड़ने देगा। साथ ही साथ जो कि हमने इसमें कॉफ़ी लिया है दोस्तों, कॉफ़ी आपके बालों को बहुत ही बढ़िया शाइनी बनाएगी, ग्लॉसी लुक देगी, आपके स्कैल्प को हेल्दी करेगी, हेयर फॉल को कंट्रोल करेगी कॉफ़ी। कॉफ़ी का इस्तेमाल करने से हमारी हेयर ग्रोथ फास्ट होती है, बालों को न्यूट्रिशन देती है कॉफ़ी। कॉफ़ी में जो कैफीन होता है ना दोस्तों, ये हमारे बालों की जड़ों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। ये देखिए, इस तरह से पूरे बालों पर लगाना है आपको, बालों की पूरी जड़ जड़ों पर लगाएं, क्योंकि अच्छा ज़्यादा पेस्ट बनाया हमने, और बालों की लंबाई पर लगाएं। पाँच मिनट तक रहने दें, उसके बाद मसाज आप हेयर वॉश कर सकते हैं। हल्के हाथों से मसाज भी करें ताकि आपको पूरा फ़ायदा मिले, और बालों की लंबाई में भी लगाएं तो सिर भी धुल गया आपका और ये भी काम हो गया। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, Tips Theatre चैनल।